हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज फिर से हम आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेके आए हैं जो कि है GPO backup and import setting के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अपने यूट्यूब पर जाएं और यहां पर Rohit space Shanu space networking को सर्च करें और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास तक पहुंचे और आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज कर सकें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आज की वीडियो पर। दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं जी GPO बैकअप हम किस तरीके से लेते हैं और इंपोर्ट हम सेटिंग क्या होती है और किस तरीके से करते हैं। तो दोस्तों चलो चलते हैं अपने सर्वर पर और कम टाइम के अंदर ही हम इस पॉलिसी को कंप्लीट करेंगे ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं जी हमारा सर्वर मैनेजर यहाँ पर ऑलरेडी ओपन है। जब हम सर्वर ऑन करते हैं तो सर्वर मैनेजर हमारा ओपन हो जाता है। अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप जो है स्टार्ट मेन्यू में जाके यहाँ से अपने सर्वर मैनेजर को ओपन कर लें। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं जी टूल्स के अंदर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर हमें active directory users and computer मिलेगा और यहाँ पर हम लोग जो ना ओयू बना लेते हैं और ओयू के अंदर हम अपने यूजर्स बना लेते हैं ताकि हम यूजर्स को सेपरेट जो है परमिशंस दे सकें। ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पर ओयू क्रिएट कर लेते हैं। अगर आपको ओयू क्रिएट करने नहीं आते हैं तो उसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है जी ओयू कैसे क्रिएट होते हैं, आप उसे जरूर जाके देखें हमारे चैनल के अंदर। तो दोस्तों चलो देखते हैं जी अब अगर हम इन यूजर्स के ऊपर या इस ओयू के ऊपर हमें कोई परमिशंस लगानी होती तो हम लोग कहाँ जाते हैं दोस्तों, टूल्स में जाने के बाद हमारे पास ऑप्शन है ग्रुप पॉलिसी मैनेजमेंट। तो दोस्तों चलो हम चलते हैं ग्रुप पॉलिसी मैनेजमेंट के अंदर और हमारे सारे ओयू जो है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों हमने ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट के अंदर जाके एक फ़ाइल बनानी होती है उस ओयू के लिए। फिर दोस्तों उस ओयू के साथ हमें उस फाइल को जो है वो लिंक करना होता है और फिर हम दोस्तों इस फाइल को जो है वो राइट क्लिक करके यहाँ से एडिट करते हैं और उसके बाद हमारे पास यहाँ पर दोस्तों ये जो है वो परमिशंस खुल जाती हैं जी हमें कौन-कौन सी पॉलिसी जो है वो वहाँ पर इम्प्लीमेंट करनी है। तो चलिए दोस्तों ये सब इसके ऊपर हम ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो बना चुके हैं जी हम इसको कौन-कौन सी पॉलिसी लगा सकते हैं, ऑब्जेक्ट फाइल कैसे बनाते हैं। लेकिन दोस्तों हम इस वीडियो में आपको कुछ अलग बताने जा रहे हैं। जैसे कि दोस्तों आपको बताया जी ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट फाइल यहाँ से आप राइट क्लिक करके न्यू बना सकते हैं और वो सारी यहाँ पर आपको दिख भी रही हैं। फिर हम इस फाइल को अपने ओयू के साथ लिंक करते हैं। तो दोस्तों अगर मेरी ये जो लिंक फाइल है अगर मैं इसको यहाँ से राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ तो इसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखो दोस्तों यहाँ से ओयू से डिलीट हो गई है, लेकिन ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट के अंदर ये जो फाइल है वो यहाँ पर बनी हुई है। ठीक है, तो मैं इसे दोबारा यहाँ से जो है ना ओयू पे राइट क्लिक करके लिंक एंड एग्जिस्टिंग ओयू में जाके फाइल का नाम सेलेक्ट करके ओके कराऊंगा तो दोबारा से यहाँ पर आ जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर ये फाइल मैं यहाँ से डिलीट कर दूं तो इससे क्या होगा कि भाई जो मेरा ओयू की फाइल है वो परमानेंट डिलीट हो जाएगी। मैं उसको कहाँ से रिस्टोर करूँगा, वो कहाँ से, उसके ऊपर कौन-कौन सी सेटिंग्स लगी हुई थी मेरे को नहीं पता। तो दोस्तों हम कंपनीज के अंदर क्या करते हैं जी इसका एक बैकअप लेके रख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूं जी इस रोहित शानू जो पॉलिसी फाइल बनी हुई है ऑब्जेक्ट फाइल, इसके ऊपर कौन-कौन सी परमिशंस लगी हुई हैं, क्या-क्या हमने इसके ऊपर सेटिंग्स कर रखी हैं। फिर मैं आपको दिखाता हूं जी हम इसका जो है वो बैकअप कैसे लेंगे और फिर इसके डिलीट हो जाने के बाद हम इसको रिस्टोर कैसे करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने आपको सिखाया था जी इसको रिस्टोर कैसे करते हैं अगर इसके अंदर किसी ने कुछ चेंजेस किया है तो। लेकिन आज हम आपको सिखाएंगे जी अगर ये परमानेंटली डिलीट हो गई तो उसके बाद हम इसको रिस्टोर कैसे करेंगे। तो दोस्तों हमने फाइल के ऊपर क्लिक किया और राइट हैंड साइड में आप जाके देखेंगे यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है, तो यहाँ पर ये आपको दिखा देगा जी आपकी फाइल के अंदर कौन-कौन सी परमिशंस लगी हुई, जैसे फोल्डर रीडायरेक्शन लगा हुआ है, एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स को आप शो करेंगे तो यहाँ से आप देखेंगे सिस्टम रिमूवेबल स्टोरेज एक्सेस यहाँ पर लगा हुआ है। नीचे आप देखेंगे तो ड्राइव मैप की जो पॉलिसी है वो यहाँ पर इंप्लीमेंट है, वो लगी हुई है। तो यहाँ पर हमारी अभी तीन जो पॉलिसी है वो इंप्लीमेंट है, फोल्डर रीडायरेक्शन की, सिस्टम रिमूवेबल स्टोरेज की और यहाँ पर आप देखेंगे ड्राइवर, ड्राइव मैप की। तो दोस्तों चलो अब इसका हम यहाँ से जो है वो बैकअप ले लेते हैं। तो हमने करना क्या है, Rohit Shanu को राइट क्लिक करना है और यहाँ से देखो दोस्तों हम यहाँ पर बैकअप क्लिक करेंगे। उसके बाद पूछ रहा है बैकअप कहाँ रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ से ब्राउज करके अपनी कोई पेन ड्राइव या अपनी कोई जो है C drive, D drive select कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग जो है वो डेस्कटॉप पे रख रहे हैं, हमने ओके किया और आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर रोहित लिख दिया और आप बैकअप पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर देखो दोस्तों हमारा जो Rohit Shanu है उसका जो बैकअप है वो वहाँ पर अभी प्रोसेसिंग में है, देखें आप यहाँ पर सक्सेस हो गया है, हमने ओके किया। अब दोस्तों मैं इसको मिनिमाइज करता हूं तो आप देखेंगे डेस्कटॉप पर हमारा एक फोल्डर क्रिएट हो गया है। अब अगर दोस्तों मैं इस फोल्डर के अंदर जाता हूं तो आप देखेंगे जी यहाँ पर ये हमें दिखा रहा है जी भाई साहब GPO का बैकअप है, लेकिन यहाँ से हम इसको रीड नहीं कर सकते, रीडेबल फोल्डर नहीं होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमारा Rohit Shanu पॉलिसी का जो है वो बैकअप यहाँ पर आ गया है ग्रुप ऑब्जेक्ट फाइल का। अब दोस्तों यहाँ पर अगर मेरी फाइल यहाँ से डिलीट हो जाती है तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ और यस। तो देखो दोस्तों मेरी जो फाइल यहाँ से जैसे मैंने डिलीट की ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट से, तो मेरे ओयू से भी डिफॉल्ट जो है वो डिलीट हो जाएगी। देखो अब यहाँ पर नहीं आ रही है। हम्म? तो दोस्तों अब मेरे को ये जो अपनी जो पॉलिसी मैंने फाइल डिलीट की है, इस पॉलिसी फाइल को मेरे को क्या करना है, रिस्टोर करना है। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, तो दोस्तों आपको करना ये है जी आप ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट पे राइट क्लिक करें और यहाँ से न्यू पे जाएं बिल्कुल, और आप यहाँ से जो है एक नई जो है फाइल को इंप्लीमेंट करें। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो है वो मैंने यहाँ पर एक आर एस के नाम से एक दूसरी पॉलिसी बना ली, ठीक है, आर एस के नाम से मैंने इसको ओके किया। तो देखो दोस्तों मैं आर एस के नाम से बना ली, जब मैं आर एस पे क्लिक किया, मैं राइट हैंड साइड पे उसकी सेटिंग पे पहुंचा तो यहाँ पर देखो बता रहा है जी भाई साहब no setting defined, no setting defined जी यहाँ पर कोई भी जो पॉलिसी है, सेटिंग्स है, वो कुछ भी डिफाइन नहीं है, यहाँ पर कुछ भी लगा हुआ नहीं है। अब दोस्तों आपने करना क्या है, यहाँ पर जो है आपने करना यह है कि आपने आर एस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से जो है देखो आपको सेटिंग दिख रहा है इंपोर्ट सेटिंग, आपने यहाँ से इंपोर्ट सेटिंग पर जो है वो क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ से जो है वो नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट के बाद आपने एक बार और नेक्स्ट करना है। अब आपने जो है वो एरिया सेलेक्ट करना है जहां पर आपने अपनी बैकअप लिया था। तो मैंने डेस्कटॉप पे लिया था, मैंने डेस्कटॉप को सेलेक्ट किया।
ओके किया, नेक्स्ट किया। अब यहाँ पर दोस्तों डेस्कटॉप पे आपने तीन चार बैकअप लिए होते तो यहाँ पर आपको सब शो कर देता। आपको जो रिस्टोर इंपोर्ट करवाना है वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो मेरे को ये वाला इंपोर्ट कराना है, ये एक ही पड़ा हुआ है, ये सेलेक्ट है, मैंने नेक्स्ट किया। और देखो दोस्तों एक बार और नेक्स्ट किया, यहाँ से कॉपिंग दी, ठीक है, ये पूरा यहाँ पर मैंने लिया द फ्रॉम द सोर्स और यहाँ से मैंने इसको नेक्स्ट किया और फिनिश किया। अब देखें दोस्तों यहाँ से जो है वो मेरा ये सक्सेस हो गया है, मैंने ओके किया। अब आप देखेंगे दोस्तों आर एस पे मैंने क्लिक किया और मैं इसकी सेटिंग पे पहुंचा तो देखो दोस्तों टोटल Rohit Shanu वाली जो पॉलिसी उसके ऊपर लगी हुई थी जिसका हमने बैकअप लिया था वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई हैं। फोल्डर रीडायरेक्शन, एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स के अंदर रिमूवेबल स्टोरेज लगा हुआ था, ड्राइव मैप लगा हुआ था। अगर आपको ट्रस्ट नहीं हो रहा है तो आप इस प्रैक्टिकल को करके देखें या वीडियो के थोड़ा स्टार्टिंग में जाएं जहां पर हमने सारी चीज़ें आपको पहले शो कराई थी। तो दोस्तों इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि अपनी पॉलिसी का बैकअप ले सकते हैं। फिर अगर वो हमारी पॉलिसी यहाँ से फाइल डिलीट हो जाती है तो हम एक नई पॉलिसी फाइल बना के उसके ऊपर उसकी सारी सेटिंग्स को इंपोर्ट करवा सकते हैं, जिससे कि हमारी पहले वाली पॉलिसी की जो सारी सर्विसेज हैं वो वहाँ पर आ जाएँ। अब दोस्तों ये यहाँ पर आ गई हैं। अब मैं Rohit Shanu पर क्लिक करता हूं और यहां से लिंक एग्जिस्टिंग GPO पे जाता हूं और आरएस को सेलेक्ट करके ओपन कर देता हूं। तो देखो दोस्तों यहां पर जो है ये फाइल मेरी यहां पर लिंक हो गई है। तो जो काम आरएस Rohit Shanu से मैं कर रहा था वही सारी सेटिंग्स अब आरएस के अंदर आ गई हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पॉलिसीज को इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये बहुत अच्छा फीचर्स है, अगर आप इंडस्ट्री में काम करते हैं तो आपको जो है ना कुछ कुछ टाइम के बाद अपनी ग्रुप पॉलिसी जो ऑब्जेक्ट फाइल का जो है दोस्तों बैकअप लेके रख लेना चाहिए, ताकि अगर उसके अंदर कभी भी इस टाइप का कोई एरर आए तो आप उसे जो है वो इंपोर्ट कर सकें। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप एक अपना प्रैक्टिकल करके देखें और दोस्तों उसका जो एक्सपीरियंस है वो आप हमसे शेयर करें जी भाई जो हमने इस वीडियो में आपको सिखाया है क्या वो प्रैक्टिकल आपका सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.